Hello friends, welcome to our channel Ldce Academy. तो आज हम लोग देखेंगे अवकाश नियम यानी LEAVE RULES का TOP 100 प्रश्न का Part-1 वीडियो, जो आप लोगों के लिए एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए वीडियो को बिना देर किए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है दोस्तों कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको वीडियो पसंद आए तो साथ ही वीडियो को लाइक अवश्य करें। क्वेश्चन नंबर 1, पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव कितने दिनों के लिए दिया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 15 दिन। पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव 15 दिनों के लिए दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 2, अस्पताल अवकाश यानी हॉस्पिटल लीव किस ग्रुप के कर्मचारियों को दिया जाता है? सही आंसर है option number C group C और डी। अस्पताल अवकाश यानी हॉस्पिटल लीव ग्रुप सी और ग्रुप डी कर्मचारियों को दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 3, अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी एल एच ए पी एक साथ कितने समय के लिए मंजूर किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 24 माह। अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी एल एच ए पी एक साथ 24 माह के लिए मंजूर किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, प्रसूति अवकाश यानी मैटरनिटी लीव कितने दिनों तक देय है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 180 दिन। प्रसूति अवकाश यानी मैटरनिटी लीव 180 दिनों तक देय है। क्वेश्चन नंबर 5, औसत वेतन अवकाश यानी एल ए पी अधिकतम कितने दिनों तक जमा किया जा सकता है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 300 दिन। औसत वेतन अवकाश यानी एलएपी अधिकतम 300 दिनों तक जमा किया जा सकता है। Question number six, child care leave यानी सीसीएल कुल कितने दिनों तक देय है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 730 दिन। चाइल्ड केयर लीव यानी सीसीएल कुल 730 दिनों तक देय है। क्वेश्चन नंबर सेवन, पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव कब से लागू हुई? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सात अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे। पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव सात अक्टूबर उन्नीस सौ संतानवे से लागू हुई। क्वेश्चन नंबर एट, रेल कर्मचारी को पूरे सेवा काल में कितने दिनों तक अनर्जित अवकाश यानी लीव नॉट ड्यू दिया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 360 दिन। रेल कर्मचारी को पूरे सेवा काल में 360 दिनों तक अनर्जित अवकाश यानी लीव नॉट ड्यू दिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव प्रसूति की तिथि से किस अवधि के अंदर ली जा सकती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी छः माह। पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव प्रसूति की तिथि से छः माह के अंदर ली जा सकती है। क्वेश्चन नंबर टेन, एक बार में अधिकतम कितने दिनों तक औसत वेतन अवकाश यानी एलएपी स्वीकृत किया जा सकता है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 180 दिन। एक बार में अधिकतम 180 दिनों तक औसत वेतन अवकाश यानी एलएपी स्वीकृत किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, रेल कर्मचारियों द्वारा रक्तदान करने पर कितने दिनों की छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी एक दिन। रेल कर्मचारियों द्वारा रक्तदान करने पर एक दिन की छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक रेल कर्मचारी एक कैलेंडर वर्ष में कितना औसत वेतन अवकाश यानी एलएपी पाने के हकदार हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी तीस दिन। एक रेल कर्मचारी एक कैलेंडर वर्ष में तीस दिन का औसत वेतन अवकाश यानी एलएपी पाने के हकदार हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक रेल कर्मचारी एक कैलेंडर वर्ष में कितनी अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी एलएचएपी पाने के हकदार हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बीस दिन। एक रेल कर्मचारी एक कैलेंडर वर्ष में बीस दिन का अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी एलएचएपी पाने के हकदार हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गर्भपात यानी एबॉर्शन की अवस्था में अधिकतम कितने दिनों तक अवकाश देय है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी पैंतालीस दिन। गर्भपात यानी एबॉर्शन की अवस्था में अधिकतम 45 दिनों तक का अवकाश देय है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अस्पताल अवकाश यानी हॉस्पिटल लीव एक बार में अधिकतम कितने अवधि के लिए दी जा सकती है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 28 माह। अस्पताल अवकाश यानी हॉस्पिटल लीव एक बार में अधिकतम 28 माह के लिए दी जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 16, एक कैलेंडर वर्ष में विशेष आकस्मिक अवकाश यानी स्पेशल कैजुअल लीव मंजूर करने की सामान्य सीमा क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 30 दिन। एक कैलेंडर वर्ष में विशेष आकस्मिक अवकाश यानी स्पेशल कैजुअल लीव मंजूर करने की सामान्य सीमा 30 दिन है। क्वेश्चन नंबर 17, कार्य ग्रहण समय यानी ज्वाइनिंग टाइम रेल कर्मचारी को किस प्रकार के स्थानांतरण पर दिया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एडमिनिस्ट्रेटिव। कार्य ग्रहण समय यानी ज्वाइनिंग टाइम रेल कर्मचारियों को एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड के स्थानांतरण पर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 18, पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव कितने बच्चों तक देय है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2। पितृत्व अवकाश यानी पैटर्निटी लीव 2 बच्चों तक देय है। क्वेश्चन नंबर 19, अधिकतम कितने दिनों तक अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी LHAP खाते में जमा की जा सकती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोई सीमा नहीं। अधिकतम किसी भी सीमा तक अर्ध औसत वेतन अवकाश यानी LHAP खाते में जमा की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 20, पूरे सेवा काल में कितने दिनों की छुट्टी का नकदीकरण किया जा सकता है?
सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी साठ दिन। पूरे सेवा काल में साठ दिनों की छुट्टी का नकदीकरण किया जा सकता है। धन्यवाद दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हम जल्द ही मिलेंगे पार्ट टू वीडियो के साथ।